आमोद गुप्ते मुंबई में रहते हैं। वो खुश हैं कि मॉनसून लगभग खत्म हो गया है और उनका घर अब रहने लायक हो गया है। ग्राउंड फ्लोर का ये अपार्टमेंट बरसात के महीने में बाढ़ में डूब गया था।
पाँच या दस मिनट में चार पाँच फुट तक पानी आता है। तो इसके लिए हमको एवरी ईयर हमको ये फ्लड का टेंशन ही रहता है।
अपने फ़ोन के वीडियो पर उन्होंने दिखाया कि घर के लोग कैसे गंदा पानी निकाल रहे हैं और अपना सामान भी तलाश रहे हैं। हर मौसम में उन्हें और उनके पड़ोसियों को घरों की मरम्मत में लाखों रुपयों की चपत लग जाती है। बिन बुलाए मेहमान जो आते हैं सो अलग।
सगळं। स्नेक्स आते हैं सब बह के तो स्नेक्स लास्ट टाइम तो तीन चार स्नेक्स हमारे घर के अंदर थे।
तीन फूट पाणी आहे त्या ह्याच्या मार्किंगवरून।
फ्लडिंग जो होता है उसमें मट्टी और ये बहुत रहता है और उसकी वजह से स्किन को और इसको बहुत ये स्किन का प्रॉब्लम ज़्यादा रहता है।
वीज पडला।
1950 के दशक से यहाँ बाढ़ और बेतहाशा बारिश तीन गुना बढ़ गई है। वैज्ञानिक कहते हैं कि इसमें ग्लोबल वार्मिंग का बड़ा हाथ है।
When the air is warmer, it can hold uh, more moisture for a longer time.
हवा गर्म होने पर लंबे समय तक नम रह सकती है।
So what happens is that there is a lot of moisture suddenly building up.
होता यह है कि हवा में बहुत ज़्यादा नमी होती है और वो बढ़ती जाती है।
And uh, when it is supersaturated, it uh, dumps all of this water in a short spell.
जब हवा में नमी का घनत्व बढ़ जाता है तो थोड़े से वक्त में ही वह बहुत सारा पानी उलीच देती है। बेतहाशा बारिश उसी से आती है।
So, uh, which results in heavy to extreme rainfall uh, in those regions.
एक उदाहरण पश्चिमी घाट का है और एक चरम उदाहरण मुंबई का है।
So Western Ghats is an example. Mumbai is a perfect example.
मुंबई पश्चिमी तट पर स्थित है तो महासागर से उठने वाले मानसूनी बादलों का सबसे ज्यादा खामियाजा वही भुगत रहा है। शहर के लिए नुकसानदेह बहुत से कारण हैं। साल 2100 तक मुंबई तीन फुट पानी में डूब सकता है।
When there are heavy rain, and this has to get flushed out into the Arabian Sea for Mumbai.
भारी बारिश होने पर सारा पानी अरब सागर में बह जाता है। समंदर का जल स्तर बढ़ रहा है, उसमें बह जाने वाले पानी की मात्रा भी बढ़ रही है।
But when the sea level is rising year by year, the amount of water that gets flushed out into the sea, and it takes long, longer time for that water to get flushed out.
पानी निकलने में लंबा समय लग जाता है। हम इसे यौगिक घटना कहते हैं, कंपाउंड इवेंट, जब बहुत सारी चरम मौसमी घटनाएं एक साथ होने लगती हैं।
So that is a, we call it a compound event, multiple extreme weather events act together.
मुंबई की नदियां भी काम नहीं आती। दहीसर, पोईसर, ओशीवाड़ा और मीठी नदियों से पहले इलाके को पानी मिलता था, लेकिन मछली पालन के ठिकानों वाला शहर तेजी से बढ़ते भारत की वित्तीय राजधानी बना तो देश भर के प्रवासियों का डेरा भी। इस प्रक्रिया में नदियां अवरुद्ध और प्रदूषित होने लगीं।
आर्किटेक्ट गोपाल झावेरी बाढ़ और उसके असर में कमी लाने के उपायों पर काम कर रहे हैं।
अभी आप कोई भी रिवर को जिस एंगल में डाइवर्ट करते हो, रिवर बड़ा टर्न लेती है, आपने देखा होगा एस टर्न लेती है, सी टर्न लेती है, बड़ा कर्वेचर लेती है। अभी आपको सब लैंड्स चाहिए, तो आप वो कर्वेचर्स को क्या करते हो, काट के उसको 90 डिग्री का या उससे कम का एक एंगल देते हो। तो रिवर का जब पानी मूव होता है, उसको ना मराठी ना इंग्लिश आती है कि वहाँ बोर्ड मारो कि टेक अ राइट और टेक अ लेफ्ट। तो वो जो स्पीड से आता है, वो स्पीड के ऊपर से वो क्रॉस करके वो अपनी जगह छोड़ के बाहर आ जाता है। So this is the main reason कि उस एरिया में फ्लड हो जाती है। तो जब भी आप डाइवर्ट करते हो रिवर को,
मैंग्रोव के पेड़ एक दौर में बाढ़ के पानी के खिलाफ कुदरती बैरियर का काम करते थे, लेकिन विकास के लिए उन्हें काटा जा रहा है। शहर का सबसे बड़ा शॉपिंग कॉम्प्लेक्स बीकेसी जिस जगह पर बना है वो कभी मैंग्रोव का जंगल हुआ करता था। रही सही कसर गैर कानूनी अतिक्रमण और खराब योजनाओं से पूरी हो जाती है। इन समस्याओं से निपटने के लिए सरकार ने एक कमेटी बनाई है। वो तमाम पहलुओं पर गौर करेगी।
Maharashtra is coming up with a climate change action plan and also for Mumbai as well, a climate change action plan.
मुंबई के लिए भी एक जलवायु परिवर्तन एक्शन प्लान का प्रस्ताव दिया गया है।
Uh, and they are ready to talk with scientists so that they have a plan which is, uh, you know, science-based plan on how to deal with it, which I think is quite positive.
सरकार वैज्ञानिकों से बात करने को तैयार है ताकि इसके लिए एक विज्ञान सम्मत योजना बनाई जा सके।
That most climate change action plans are based on uh, observed past, how the floods or heavy rains have manifested in the past.
इरादा सही है, लेकिन ऐसी तमाम योजनाएँ पुराने अनुभवों पर आधारित होती हैं कि बाढ़ और भारी बारिश का पुराना व्यवहार कैसा था।
Uh, but that won't give us, you know, preparedness or enough, that won't safeguard us from future events.
लेकिन वे हमें भावी घटनाओं से नहीं बचाएँगी।
चलने में
बाढ़ से बचाव के शहर के कुदरती उपायों के साथ ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़ने की कोशिश करते हुए गोपाल झावेरी ने 2018 में नदी मार्च शुरू किया था। नागरिक समुदायों ने अपने स्थानीय पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन के असर के प्रति एक समझ बनाई है। ये उन चुनिंदा प्लेटफॉर्मों में से एक है जिसके जरिए शहर के लोग जलवायु के लिहाज से संवेदनशील शहर में बदलाव और कार्रवाई की मांग कर रहे हैं।